आप सभी का स्वागत है jyotish Urja में।
अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की ज्ञानवर्धक बातें मैं आपसे शेयर कर सकूं और आप जान सकें कि आध्यात्मिक दुनिया में आप अपने जीवन को और भी सुरक्षित और सुखद कैसे कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे एक ऐसी धारणा के बारे में जिसको लेकर कई अपशकुन और शकुन माने जाते हैं। आज हम बात करने वाले हैं बिल्ली की। बिल्ली जो है उसके लिए माना जाता है कि अगर वो रास्ता काट दे तो बहुत अपशकुन हो सकता है, पर क्या ऐसा सच में होता है कि बिल्ली अगर रास्ता काट दे तो कोई ना कोई अशुभ प्रभाव मिलते हैं? बिल्ली का रास्ता काटना तभी अशुभ माना जाता है जब बिल्ली बाईं ओर से रास्ता काटे, दाईं ओर से अगर वो जाए तो इसे अशुभ नहीं माना जाता। मान्यता ये भी है कि कुत्ते की तरह बिल्ली की भी छठी इंद्रिय विकसित होती है, इसलिए ये भविष्य में होने वाली घटनाओं को पहले ही जान लेती है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ बिल्ली की कुछ ऐसी बातें जो आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। बिल्ली को भविष्य में होने वाली घटनाओं का पहले ही आभास हो जाता है क्योंकि उसकी छठी इंद्री विकसित होती है, इसलिए बिल्ली को अशुभ और शुभ दोनों ही संकेतों का कारक माना जाता है। कुछ लोग इसे शुभ मानते हैं, जिस तरह से दिवाली पर मान्यता है कि अगर बिल्ली रात में आ जाए तो बहुत शुभ शगुन माना जाता है। तो ऐसा क्यों है? तंत्र विज्ञान में भी बिल्ली को महत्वपूर्ण जीव माना गया है। अगर किसी के घर में बिल्ली रोने लगे तो अचानक माना जाता है कि कोई अनहोनी घटना हो सकती है। ऐसा इसीलिए मानते हैं क्योंकि इसे राहु का प्रतीक माना गया है और ऐसे में अगर राहु का प्रभाव जो है वो ख़राब तरीके से आप पर होना हो तो बिल्लियां घर में रोने लगती हैं, धन हानि होने लगती है, लड़ाई झगड़े होने लगते हैं। तो इसीलिए सांकेतिक रूप से कहा जाता है कि बिल्ली का रोना अच्छा नहीं है, परंतु ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि बिल्ली का आना आपके घर में एक अशुभ संकेत है। बिल्ली आपके घर में आकर आपको आगाह करती है किसी आने वाले संकट से बचने के लिए। बिल्ली एक ऐसा जानवर है जो पहले ही किसी बात का आभास लगा लेता है क्योंकि उसकी छठी इंद्री विकसित होती है। बिल्ली को राहु की सवारी कहा जाता है। जिनकी कुंडली में राहु शुभ नहीं है उन्हें राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए घर में बिल्ली को पालना चाहिए। इसके लिए आपको कभी किसी ने नहीं कहा होगा कि घर में बिल्ली पालना शुभ माना गया है। बिल्ली की जेर को लाल कपड़े में लपेटकर बाजू पर धारण करने से काल सर्प के दोष से बचाव हो सकता है। आपको अगर किसी ने नज़र लगा दी है, ऊपरी बाधा है आपके ऊपर, तो बिल्ली की जेर बांधने से आपको बहुत लाभ मिल सकते हैं। बिल्ली की जेर आपको बहुत ही आराम से ढूंढनी पड़ती है, वो मिलना आसान नहीं होता, परंतु अगर किसी को ये जेर मिल जाती है तो अगर वो इसे अपनी तिजोरी में पूजा पाठ करके रख ले तो आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होने से कोई नहीं रोक सकेगा। आपके घर में जो भी धन की दिक्कतें हैं वो सब दूर हो जाएंगी। बिल्ली की जेर को इतना ज़्यादा तंत्र में महत्व दिया जाता है।
बिल्ली की जेर से कई तांत्रिक उपाय किए जाते हैं, परंतु यहाँ पर मैं किसी तांत्रिक उपाय की नहीं बल्कि आपके घर में सुख और समृद्धि लाने की बात कर रही हूँ। तो बिल्ली की जेर अगर आपको कहीं से मिलती है तो आप उसे अपने घर में रख सकते हैं, उसे पूजा पाठ करके संभाल कर तिजोरी में रख लें। आपके घर में धन आने से कोई नहीं रोक सकेगा। धन की कोई भी दिक्कत है, परेशानी है, कर्जे नहीं उतरते, किसी भी तरह की धन की दिक्कत है, लक्ष्मी प्राप्ति की दिक्कत है, आपकी सभी दिक्कतें दूर हो सकती हैं अगर आपके घर में बिल्ली की जेर है। तो बिल्ली को अशुभ मत माने, बिल्ली को बहुत शुभ माना जाता है। दिवाली के दिन तो लोग इंतज़ार करते हैं कि माँ लक्ष्मी तभी आएंगी जब बिल्ली का आगमन उनके घर में होगा। अगर बिल्ली किसी के घर में बच्चों को जन्म देती है तो इसे बहुत बहुत शुभ माना जाता है। ऐसे में माँ लक्ष्मी की अपार कृपा आप पर होती है। अगर किसी बिल्ली ने आपके घर के आसपास बच्चे दिए हैं और वो अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए आपके घर में चुपके से आकर दूध पी जाती है तो ये बहुत शुभ संकेत माना जाता है। अगर आपके घर के आसपास किसी बिल्ली ने बच्चे दिए हैं तो आपको उसकी सेवा करनी चाहिए, उसको दूध पिलाना चाहिए ताकि वो अपने बच्चों को पाल सके और माँ लक्ष्मी की अपार कृपा आप पर हो सके। जिस प्रकार से हम मानते हैं कि भगवान के अलग-अलग रूप हैं और वो अलग-अलग रूप में आकर हमें अलग-अलग तरीके से हमारी समस्याओं को समाधान करते हैं। माँ लक्ष्मी धन की देवी मानी जाती हैं। उसी प्रकार से बिल्ली का दिखना भी शुभ संकेत माना जाता है क्योंकि इसे माँ लक्ष्मी के आगमन से जोड़ा जाता है। तो अपने मन में किसी तरह की शंका या शक मत लेकर आएं। जानवर बहुत मासूम होते हैं और इन जानवरों की सेवा करना हमारा फ़र्ज़ बनता है। अगर हम किसी अंधविश्वास में, अशुभ संकेतों में आकर किसी जानवर को परेशान करते हैं या उनको दुखी करते हैं तो ये बहुत गलत माना जाता है, क्योंकि जानवर अगर हमें कोई अशुभ संकेत भी देते हैं तो वो हमारी भलाई के लिए ही होता है। अगर बिल्ली रास्ता काटती है तो वो आपको आगाह करती है कि आपके आगे कष्ट हो सकता है, आप उस रास्ते से आगे ना जाएं। तो ये भी एक सांकेतिक भाषा है, ये भी एक संकेत है ईश्वर की तरफ से। इस संकेत को समझते हुए उसका आदर करें, उसको आदर के भाव से देखें। बिल्ली, कुत्ता ऐसे जानवर हैं जो आपको हर दोष से बचा सकते हैं, आपकी बाधाओं से बचा सकते हैं, प्रेत बाधाओं से, नज़र लगना, ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है, ये सब चीज़ें ये जानवर दूर कर सकते हैं। तो इसलिए कभी भी मन में इनके प्रति किसी प्रकार का द्वेष भाव ना लेकर आएँ। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में इसी प्रकार की बहुत अच्छी और रोचक जानकारियों के साथ।